और सर जैसे आपने बताया शिव जी के गले में हमेशा सांप रहा जाता है तो वैसे हमने देखा है कि सांप का एक हमारे हिंदू माइथोलॉजी में या हिंदू कल्चर में एक रहा है इम्पोर्टेंस कि कई लोग सांप को दूध भी पिलाते हैं, कहा जाता है कि सांप को कभी मारना नहीं चाहिए, शेषनाग के बारे में भी हमने सुना है। सांप से रिलेटेड बहुत सारी वो है कि हमने कुछ वैसे भी सोचा है कि वो अपनी तस्वीर वो कर लेता है, वो तुम्हारे पीछे आएगा। तो सर सांप बड़ा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इस पे कुछ बताओ आप क्या जानते हो?
और साथ ही साथ थोड़ा उस बारे में भी जो इच्छाधारी नाग होते हैं, पिक्चर में ही सुना है, देखा है कि वो जनरेशन बाय जनरेशन और अगले जन्म में मतलब वो लोग जिंदा रहते हैं, वो लोग अम, वो अमर हैं।
नाग होता है, ये तो हमने पिक्चर में ही देखा।
तो उस बारे में थोड़ा।
ओके, मैं इसको शुरू यहाँ से करता हूँ कि आपका पहला सवाल क्या था?
सांप इन जनरल।
तो आपको मैं फिर Bharat, this is incredible India. Bharat में एक गांव है, उसका नाम है शेतपाल।
शेरपाल, शेतपाल।
शेतपाल, शेतपाल उस गांव का नाम है। उस गांव में जितने घर है ना, वो जब हर घर में उन्होंने एक बिल बना रखा है और हर घर में एक सांप रहता है। उनके बीच में सांप की इतनी मान्यता है कि आज भी उनके घर में जब कोई नया घर बनता है ना, तो उसमें उसके लिए जगह, उसके लिए एक बिल बनाया जाता है। आज तक उस गांव में किसी सांप ने किसी इंसान को और किसी इंसान ने किसी सांप को नुकसान नहीं पहुंचाया। They have learned and they have lived to coexist. वो एक साथ रहते हैं। और आप इसको गूगल कर लेना।
श्वेतपाल है कहाँ?
शेतपाल है महाराष्ट्र में।
ऑलराइट।
I think हाँ महाराष्ट्र में है। और uh, मैं वहां गया हूँ, छोटे छोटे मैंने अब मैंने घर देखे और हर घर में, एंड when I से हर घर, वो बोलने वाला नहीं, लिटरली हर घर में।
तो आपने देखा है मतलब?
मतलब जैसे हम लोग घर बनाते हैं ना, तो हम ईशान कोण छोड़ के रखते हैं क्योंकि हमको वहां मंदिर बनाना होता है। इस गांव के हर घर में एक बिल बनाया जाता है एक सांप के लिए। जब खाना बनता है तो सांप के लिए, जैसे आप एक डॉग पालते हैं तो you take care of that dog ना, कि भाई दूध रोज देना है तो सांप का ख्याल रखा जाता है। तो वैसी कुछ कहानी है कि भाई हमारे साइड में ऐसा है और उसकी मान्यता भी वहीं से आती है क्योंकि नाग एक ऐसी चीज है, नाग एक ऐसा जानवर है जो शिव जी के गले में है और विष्णु जी के साथ हमेशा रहता है। तो जो जब विष्णु विष्णु जी जब राम बने थे तो लक्ष्मण जो थे वो शेषनाग थे। जब विष्णु जी कृष्ण बने थे, अच्छा तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि पहले रामायण हुआ, त्रेता युग में रामायण काल आया, तो राम विष्णु जी राम बने और शेषनाग बने लक्ष्मण। तो जब पूरा रामायण खत्म हुआ तो वापस गए तो शेषनाग बड़े नाराज थे, बोले आप बड़े भाई बन गए, मेरी कुछ चलने नहीं दिए, सब आपके मन की हुई, सब, सब एट द एंड, मतलब वापस जाने के बाद रामायण काल खत्म हो गया, राम और लक्ष्मण वापस अपने असल अवतार में विष्णु और शेषनाग के रूप में आ गए।
ये एंड के बाद है।
तो वो शिकायत किए विष्णु जी को कि बहुत गलत है, आप बड़े भाई बन के वहां चला रहे हैं अपनी, मेरी कोई सुन ही नहीं रहा है। तो मुस्कुराए विष्णु जी, बोले कि कोई बात नहीं, अगले बार चलेंगे ना तो आप बड़े भाई बन जाना। तो फिर जब कृष्ण बन के आए तो बड़े भाई बलराम थे, दाऊ, तो वो शेषनाग थे, है ना। तो ये दोनों में, शिव में और, हालांकि ये दोनों नाग अलग अलग हैं, शिव जी के जो गले में वो वासुकी हैं और विष्णु जी जिस पे विराजमान होते हैं, लेटते हैं, वो शेषनाग है। शेषनाग के पीछे और एक बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग कहानी है। तो शेषनाग जब सागर मंथन हुआ था तो वो जो पहाड़ को उल्टा किए थे उसके नीचे तो विष्णु जी खुद लगे थे वो टर्टल के शेप में, कछुए के शेप में, और जो उसका मंथन करना था ना, सागर मंथन, तो एक तरफ सारे दानव पकड़े हुए थे, दूसरी तरफ सारे देव पकड़े हुए थे। तो पकड़े क्या हुए थे? रस्सी नहीं थी वो, वो शेषनाग को पकड़े थे, वो शेषनाग को घुमा रहे थे। और शेषनाग को शेषनाग इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारे में चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। आप मेरा हाथ जरूर देखिएगा कि सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग और फिर सतयुग। ये शेप बन रहा है डमरू का, और जब आप इसको बार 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 चलाते जाएंगे ना तो ये शेप बन जाएगा इन्फिनिटी का, है ना। तो हमारे पास कलयुग के बाद वापस सतयुग शुरू होता है, और जब कलयुग में सब खत्म हो जाता है ना, तो जो एक नाग बचता है ना, जो एक नाग शेष बचता है, शेष मतलब होता है रिमेनिंग, वो है शेष नाग, कि उसका ना अंत है ना उसकी शुरुआत है, वो शेष नाग है।